हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से बन के आता है। बहुत प्यारा लीफ का डिज़ाइन है, बहुत आसान है, लुक बहुत प्यारी आती है इसकी बनने के बाद। ये फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, girl sweater, baby project में यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो इसे स्कार्फ मफलर में भी यूज़ कर सकते हो, आ, क्योंकि इसकी जो ये रिवर्स साइड है, बैक साइड है, ये बहुत प्यारी बनती है, तो इसे आप स्कार्फ मफलर में भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे बनाने के लिए आपको 14 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए होंगे, प्लस दो स्टिच एक्स्ट्रा रहेंगे, एक एक स्टिच दोनों साइड में, फ्रंट और लास्ट में डिज़ाइन कवर करने के लिए, और एक एक स्टिच हमारा सिलाई वाला रहेगा दोनों साइड में। तो यहाँ पे ये मेरा एक सेट बन चुका है। अगेन रो वन से मैं इसे दोबारा से शुरू करूँगी। तो बॉर्डर आप अपनी पसंद से बना लीजिए, जैसा भी बॉर्डर आपको पसंद हो वैसा बना लीजिए। कास्ट ऑन कर लीजिए, 14 के मल्टीपल में स्टिचेस लें, प्लस दो स्टिच एक्स्ट्रा डिज़ाइन के और दो स्टिच हमारे सिलाई के। तो रो वन से डिज़ाइन को शुरू करते हैं। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से हम डिज़ाइन को शुरू करेंगे। तो चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ट्विस्ट करेंगे, राइट साइड का धागा पीछे कर लें और ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड स्टिच को पहले बनाएं, फिर उसके बाद फर्स्ट वाले स्टिच को बनाएं और दोनों स्टिचेस को इस तरह से सिलाई से पास कर दें। ये हमारा राइट साइड का ट्विस्ट बन गया है, एक सीधा। अब लेफ्ट साइड का ट्विस्ट बनाएंगे, बैक लूप से इस तरह से सेकंड स्टिच को पहले बना लें और फिर फ्रंट से इस तरह से फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। ये हमारा लेफ्ट साइड का ट्विस्ट हो गया है। धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारा एक सेट बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करते जाना है। चार उल्टे से शुरू करेंगे, एक, दो, तीन, चार। ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें, एक सीधा। अब लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को सीधा बना लें। धागा अपनी तरफ करेंगे और पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अगेन फिर से आपने इसी तरह रिपीट करते जाना है और राइट साइड को कंप्लीट कर लेना है। सिलाई वाले स्टिच को हम सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए रॉन्ग साइड। ये हमारी सिलाई जितनी भी है, जैसा स्टिच होगा उसे वैसा ही बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। हर बार आपने रॉन्ग साइड में सेम ऐसे ही बनाना है जैसा स्टिच होगा। तो यहाँ पे अभी स्टार्टिंग में मेरे यहाँ पे पांच सीधे आएंगे, पांच सीधे, धागा अपनी तरफ करूंगी। अब ये मेरे सेंटर वाले जो मेरे ट्विस्ट वाले स्टिच थे वो हैं, उन्हें मैं उल्टा बनाऊंगी। तो एक, दो, तीन, चार और पाँच। अगेन फिर से सेंटर वाले अब ये मेरे नाइन स्टिचेस आ जाएंगे एक साथ। तो एक, दो, तीन, चार, ये मेरे पहले सेट के और फिर मेरे सेकंड वाले सेट के पांच स्टिचेस। तो टोटल ये नाइन स्टिचेस मेरे यहाँ पे सीधे बन जाएंगे। फिर पांच उल्टे, फिर नौ सीधे और इसी तरह करते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे ये मेरी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। सिलाई वाले स्टिच को उल्टा बनाऊंगी और रो को कंप्लीट कर लूंगी। तो यहाँ पे रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करें पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से डिज़ाइन को शुरू करेंगे। दो उल्टे स्टिच बनाएंगे, एक, दो। अब दो उल्टे स्टिच आपके पास यहाँ पे इस तरह से रह जाएंगे। इन्हें आपने एक साथ बनाना है उल्टा बनाते हुए। तो इस तरह उल्टा बनाते हुए दो स्टिच बना दें एक साथ। अगेन फिर से राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे। फ्रंट से सेकंड स्टिच को पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। यार्न ओवर करेंगे, एक सीधा, अगेन यार्न ओवर करेंगे और लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे। तो बैक लूप से सेकंड स्टिच को पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना के इस तरह से दोनों स्टिचेस को सिलाई से निकाल दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से दो स्टिच बनाएंगे उल्टा बनाते हुए एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच लें और उल्टा बनाते हुए एक साथ बना दें इस तरह से, और तीन उल्टे, एक, दो, तीन। ये हमारा एक सेट बन गया है। अगेन दो उल्टे से रिपीट शुरू करेंगे। तो दो उल्टे, एक, दो, दो स्टिच बनाएंगे उल्टा बनाते हुए एक साथ। राइट साइड को ट्विस्ट देंगे, सेकंड स्टिच पहले बनाएं फ्रंट से और फिर फर्स्ट वाला स्टिच। यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बना लें और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बनाएं। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे उल्टा बनाते हुए एक साथ और फिर तीन उल्टे, एक, दो और तीन। अगेन दो उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते हुए आप राइट साइड को कंप्लीट कर लें। तो यहाँ पे ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे। तो रॉन्ग साइड में आपने जैसा स्टिच है वैसा ही बनाना है। तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। यहाँ पे अब मेरा एक एक स्टिच जो है वो कम हो गया है, तो यहाँ पे अब मेरे चार सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ पे या उल्टा स्टिच आ गया है तो इसे मैं उल्टा बनाऊंगी और यार्न ओवर को भी मैं उल्टा बनाते हुए, ये यार्न ओवर वाला स्टिच को भी मैं उल्टा बनाते हुए इसी तरह से मैं ये सारे स्टिचेस बना लूँगी। और अगेन फिर से अब ये मेरे सीधे स्टिच हैं तो इन्हें मैं सीधा बनाऊंगी। सात सीधे सात उल्टे, सात सीधे सात उल्टे बनाते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लेना है। ये हमारी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से हम डिज़ाइन को शुरू करेंगे। तो एक उल्टा, दो स्टिच बनाएंगे उल्टा बनाते हुए एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच लें और दो का एक बना दें। अगेन ट्विस्ट करेंगे राइट साइड को, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा। अब ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड को, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बना लें और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। धागा अपनी तरफ करते हुए दो स्टिच बनाएंगे उल्टा बनाते हुए एक साथ, दो उल्टे, एक, दो। ये हमारा एक सेट कंप्लीट हो गया है। अगेन एक उल्टे से रिपीट शुरू करेंगे, एक उल्टा, दो स्टिच बनाएंगे एक साथ उल्टा बनाते हुए। राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा। अगेन लेफ्ट साइड को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। धागा अपनी तरफ करते हुए दो उल्टे स्टिच बनाएंगे एक साथ और फिर दो उल्टे, और अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करके आपने राइट साइड को इसी तरह बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहेगी, जैसा स्टिच होगा वैसा ही बनने वाला है। तो धागा पीछे करें और यहाँ पे हमारा एक स्टिच और कम हो गया है तो तीन सीधे आएंगे। पहले हमारे पास यहाँ पे सात उल्टे थे, अब यहाँ पे नाइन टाइम उल्टा बनेगा, उल्टा स्टिच बनने वाला है। तो ये नौ उल्टे, और यहाँ पे हमारा फिर से एक एक स्टिच कम हो गया है तो यहाँ पे अब पाँच सीधे आएँगे। तो टोटल आपकी रॉन्ग साइड की रो जो है वो नौ उल्टे पाँच सीधे, नौ उल्टे पाँच सीधे और लास्ट में चार सीधे के साथ फिनिश होगी। तो इसी तरह से आप रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। तो यहाँ पे ये मेरी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे। स्लिप करें पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पे आपके पास दो उल्टे स्टिच रह जाएँगे, इन्हें आपने एक साथ बना देना है। इस तरह से उल्टा बनाते हुए दो स्टिच बना दें एक साथ। फिर से ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड स्टिच को पहले बनाएँ और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को इस तरह से बनाते हुए दोनों स्टिच सिलाई से उतार दें। दो सीधे, यार्न ओवर एक सीधा, यार्न ओवर दो सीधे, एक दो। ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का, बैक लूप से सेकंड स्टिच को पहले बनाएँ और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच बनाएँगे एक साथ उल्टा बनाते हुए। तो यहाँ पे हमने दो उल्टे स्टिच जो थे उन्हें एक साथ बना दिया है और एक उल्टा। ये हमारा एक सेट जो है वो कंप्लीट हो गया है। अगेन फिर से दो स्टिच एक साथ बनाते हुए रिपीट शुरू करेंगे। तो उल्टा बनाते हुए दो स्टिचेस एक साथ बना लें। ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बनाएँ। दो सीधे, यार्न ओवर एक सीधा, यार्न ओवर दो सीधे। लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड स्टिच बनाएँ और फिर फर्स्ट वाला स्टिच बना लें। दो स्टिच बनाएँगे उल्टा बनाते हुए एक साथ और एक उल्टा। फिर से अगेन दो स्टिच एक साथ बनाते हुए रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते हुए आपने राइट साइड को कंप्लीट कर लेना है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, दो सीधे। अब यहाँ पे हमारे दो स्टिच और इसमें ऐड हो गए हैं, तो अब इस बार हमने यहाँ पे ग्यारह उल्टे बनाने हैं। छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, तीन सीधे और अगेन फिर से ग्यारह उल्टे। तो सारी आपकी ये जितनी भी रॉन्ग साइड है ऐसे ही बनने वाली है। तीन सीधे ग्यारह उल्टे, तीन सीधे ग्यारह उल्टे बनाते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट करना है। लास्ट में यहाँ पे दो सीधे आएँगे और सिलाई वाले स्टिच को उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे।
स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से हम डिज़ाइन को शुरू करने वाले हैं। तो एक उल्टा ट्विस्ट करेंगे अगेन फिर से राइट साइड को, तो फ्रंट साइड से सेकंड वाला स्टिच लेंगे और फिर फर्स्ट वाला स्टिच बनाएंगे इस तरह से। अब ये जो हमारे सेंटर के स्टिचेस हैं इन्हें हम सीधा ही बनाएंगे, तो ये सेवन स्टिचेस सीधे बनेंगे। ट्विस्ट के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे, दो सीधे स्टिच रह गए हैं आपके पास, इन्हें आपने सेम लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करना है। बैक लूप से सेकंड स्टिच बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को इस तरह से बना लें। अब यहाँ पे हम यार्न ओवर करेंगे और ये जो हमारे तीन उल्टे स्टिचेस एक साथ आए हैं, यहाँ पे हमारा रिपीट भी शुरू हो जाएगा और साथ में यहाँ पे हमारा एंड भी होगा। तो ये दोनों सेट जो है यहाँ पे जुड़ने वाले हैं। तो ये तीनों स्टिच हम उल्टा बनाते हुए एक साथ बनाएंगे। तो यार्न ओवर करना है, इस तरह से यार्न ओवर कर लें और तीनों स्टिच एक साथ बनाते हुए इस तरह से उल्टे में लेते हुए तीनों स्टिचेस को आपने एक साथ बना देना है ऐसे। ये हमारे तीन स्टिचेस एक साथ बन गए हैं। धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का। ये हमारा सेकंड वाला सेट जो है वो शुरू हो गया है यहाँ पे। तो धागा अपनी तरफ रखते हुए ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाला स्टिच बना लें। सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड स्टिच को पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और एक्स्ट्रा वाला स्टिच है ये हमारा, इसे हम उल्टा बनाएंगे और सीधे वाले स्टिच को सिलाई वाले को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। अगेन जब आप यहाँ पे रिपीट शुरू करोगे तो फिर से आपके पास इसी तरह से तीन उल्टे स्टिच एक साथ आ जाएंगे। तो यार्न ओवर करते हुए आपने तीन स्टिच एक साथ बनाने हैं और अगेन फिर से इसी तरह रिपीट करते हुए आपने राइट साइड को कंप्लीट करना है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे। करेंगे पहले स्टिच को दो सीधे, ग्यारह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। यार्न ओवर वाला स्टिच आ जाएगा यहाँ पे आपके पास। इसे आपने उल्टे में बनाना है, इस तरह से उल्टे में बना लें। अब ये जो हमने तीन स्टिचेस एक साथ बनाए थे इसे आप सीधा बनाइए और फिर से अगेन यार्न ओवर वाले स्टिच को आप उल्टा बना लीजिए। फिर से ग्यारह स्टिचेस आ जाएंगे, इन्हें आप उल्टा बनाइए। जहाँ पे हमने तीन स्टिच एक साथ बनाए हैं उसे आपने सीधा ही बनाना है, तो याद से उस वाले स्टिच को आप सीधा बनाइएगा और बाकी के स्टिचेस जो हैं वो उल्टे में बनते हुए रॉन्ग साइड हमारी कंप्लीट होगी। लास्ट में दो स्टिच सीधे आएंगे, इन्हें सीधा बनाएं और सिलाई वाले स्टिच को उल्टा बना के रो को कंप्लीट कर लें। ये हमारी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा। यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा स्टिच जो है वो यूज़ होने वाला है। यहाँ पे हमने ये एक्स्ट्रा स्टिच इसलिए रखा था क्योंकि हमारा पहला स्टिच जो है वो यार्न ओवर से डिज़ाइन हमारा शुरू होने वाला है। तो यहाँ पे धागा अपनी तरफ ही रखिएगा उल्टा। तो फ्रंट से सेकंड स्टिच को पहले बनाएंगे, धागा अपनी तरफ ही रखा है मैंने यहाँ पे। उल्टा स्टिच बनाते बनाने के बाद यार्न ओवर रहेगा इसमें, तो सेकंड और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बनाएंगे इस तरह से। यार्न ओवर भी कर लिया है और ट्विस्ट भी कर लिया है। स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ। पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ और ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का। बैक लूप से सेकंड स्टिच को पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। अब यहाँ पे यार्न ओवर करना है और उल्टे स्टिच को बनाना है। तो यार्न ओवर करें, ये सेंटर वाला उल्टा स्टिच है तो इसे आप उल्टा बना लीजिए इस तरह से। अगेन फिर से यार्न ओवर से रिपीट शुरू करेंगे। ये हमारा यार्न ओवर से हमारा डिज़ाइन जो है शुरू हुआ था यहाँ से, तो यार्न ओवर से ही हम रिपीट को शुरू करने वाले हैं। तो धागा अपनी तरफ ही रखेंगे उल्टा स्टिच बनाने के बाद और ट्विस्ट करेंगे। तो फ्रंट से सेकंड और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेके लेफ्ट साइड को एक साथ बनाएंगे। पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। और यहाँ पे यार्न ओवर करेंगे और फिर दोबारा फिर से एक उल्टा बनेगा। तो यहाँ पे यार्न ओवर और उल्टा और धागा अपनी तरफ रखते हुए आपने रिपीट शुरू करना है फिर से दोबारा से, जो हमारा रिपीट बनेगा राइट साइड के ट्विस्ट के साथ। और इसी तरह बनाते हुए आप राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। ये हमारा लास्ट का स्टिच है, इसे मैं सीधा बनाऊंगी और यहाँ पे ये मेरी रो जो है वो कंप्लीट हो गई है।
राइट साइड बन गई है, टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा पीछे करें, दो सीधे बनाएंगे। एक तो ये हमारा उल्टे वाला स्टिच है, ये सीधा बनेगा, और जो हमने यार्न ओवर करा है इसे भी आपने सीधे में ही बनाना है। इसे आप उल्टा नहीं बनाइएगा, यार्न ओवर वाले स्टिच को आप सीधे में बनाइएगा। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये हमारे सेंटर के स्टिच हैं, ये हमारे उल्टे ही बनने वाले हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। अगेन यार्न ओवर में आ गए हैं, धागा पीछे कर लें और इन्हें स्टिचेस को आपने यार्न ओवर के साथ सीधे में बनाना है। तो यार्न ओवर वाला स्टिच सीधा बन जाएगा और ये मेरा उल्टे वाला स्टिच था, इसे भी मैं सीधा ही बनाऊंगी। और अगेन यार्न ओवर आ गया है, इसे आप सीधा बनाइए। जितनी बार भी आप रॉन्ग साइड बनाओगे तो आपने अब पहले हम सीधे में बना रहे थे, अब हम रॉन्ग जो यार्न ओवर है रॉन्ग साइड से उसे हम उल्टा स्टिच रखना है हमें, तो रॉन्ग साइड से हम इसे सीधे में बनाएंगे। तो इसी तरह से आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे ये मेरी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से डिज़ाइन को शुरू करेंगे। एक उल्टा धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे। फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बना लें और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। यहाँ पे मैंने यार्न ओवर करा है, धागा अपनी तरफ ही रखा था उल्टा स्टिच बनाने के बाद। स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेके लेफ्ट साइड को एक साथ बना देंगे। तीन सीधे, एक, दो, तीन, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना दें। यार्न ओवर कर लें और दो उल्टे, एक, दो, अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करेंगे। एक उल्टा धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाला स्टिच बना लें। स्लिप करें दो स्टिच, वापस सिलाई में लेके लेफ्ट साइड को एक साथ बनाएं। तीन सीधे, एक, दो, तीन। अब दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनेगा और फिर फर्स्ट वाला स्टिच, यार्न ओवर दो। अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करिएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। अब यहाँ पे हमारे पास तीन सीधे स्टिच हो जाएंगे, एक, दो, और तीन। यार्न ओवर वाले स्टिच को मिला के हमारे ये तीन स्टिचेस हो गए हैं। यार्न ओवर को हम सीधे में बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। इस बार हमने नौ उल्टे स्टिच बनाए हैं। धागा पीछे करेंगे, पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और यार्न ओवर वाला स्टिच जो है हमारा इसे आप सीधा बनाइएगा पाँच। तो ये टोटल फाइव स्टिचेस हमारे सीधे में बन गए हैं। फिर से नौ उल्टे और पांच सीधे। यार्न ओवर को याद से सीधे में बनाइएगा, उल्टा नहीं बनाएंगे। तो इसी तरह बनाते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लेना है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करें पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा वाले स्टिच को उल्टा बना लें। अब यहाँ से डिज़ाइन शुरू होगा। दो उल्टे, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनेगा और फिर फर्स्ट वाला स्टिच बना लें। स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेके इस तरह से लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, एक सीधा। अब दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। अगेन ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का, बैक लूप से सेकंड स्टिच पहले बनाएं और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। यार्न ओवर करेंगे और यहाँ पे तीन उल्टे, एक, दो, तीन। फिर से दो उल्टे से रिपीट शुरू करेंगे और इसी तरह बनाते जाएंगे। ये हमारा एक सेट बन गया है। तो दो उल्टे, धागा अपनी तरफ रखते हुए राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट से सेकंड और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बना लें। स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेके लेफ्ट साइड को एक साथ बनाएंगे, एक सीधा। अब दो स्टिच बनेंगे राइट साइड को एक साथ। ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड का बैक लूप से सेकंड और फिर फर्स्ट वाले स्टिच को बनाएं। यार्न ओवर, तीन उल्टे, अगेन दो उल्टे से रिपीट शुरू करिएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। अब यहाँ पे हमारे पास चार सीधे बनेंगे, तो एक, दो, तीन और यार्न ओवर वाले स्टिच को मिला के चार सीधे। ये हो गए चार सीधे स्टिच। धागा अपनी तरफ कर लें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। सात स्टिच हमने उल्टे बना लिए हैं। धागा पीछे कर लें। यार्न ओवर वाला स्टिच आ गया है, इसे आपने सीधे में बनाना है, तो यार्न ओवर वाले स्टिच को सीधा बना लें और फिर उसके बाद ये हमारे सेंटर के फाइव स्टिचेस सीधे ही बनेंगे। तो ये टोटल सारे मिला के सेवन स्टिचेस हो जाएंगे यार्न ओवर के साथ। ये अगेन यार्न ओवर आ गया है, इसे सीधा बनाएं और फिर से सात उल्टे। तो इसी तरह बनाते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे ये मेरी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए और हमारा डिज़ाइन भी जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ये देखें, ये दो रिपीट में कुछ इस तरह से बन के आया है। ये फ्रंट साइड है और जैसे मैंने आपको कहा था बैक साइड भी बहुत अच्छी बनती है इसकी। तो ये बैक साइड से कुछ इस तरह से बन के आएगा। तो ट्राई ज़रूर करिएगा, पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा, बेल का बटन दबाइएगा, जिससे आपको मेरे वीडियोस टाइम टू टाइम मिल सकें, अपडेट आती रहे। आ, एक बार फिर से देख लें रो वन किस तरह से बनने वाली है। स्लिप करें पहले स्टिच को, एक्स्ट्रा स्टिच उल्टा बनेगा, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ट्विस्ट करेंगे राइट साइड को, फ्रंट से सेकंड और फर्स्ट वाला स्टिच, एक सीधा। अब लेफ्ट साइड के लिए बैक से सेकंड और फिर फर्स्ट वाला स्टिच। धागा अपनी तरफ करके नाइन उल्ट, तो ये मेरे नाइन स्टिचेस हो गए हैं दोनों आ, सेट के मिला के सेंटर में। और उसके बाद राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट से सेकंड और फर्स्ट, फिर एक सीधा, फिर लेफ्ट साइड के लिए बैक से सेकंड और फिर फर्स्ट वाला स्टिच। अगेन फिर से इसी तरह नाइन उल्टे बनाइएगा। लास्ट में फिर से सेम रहेगा दोनों साइड में, जैसे हमने एक्स्ट्रा स्टिच के साथ रखा हुआ है स्टिचेस को सेम वैसे ही बनाते हुए, उल्टा बनाते हुए फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा। Thank you.